हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाया हूँ जो मॉस्किटो ट्रैपर होता है। इसमें जैसे आपने देखा होगा रेस्टोरेंट में या स्वीट्स की शॉप पे ये लगा हुआ होता है। आपने देखा होगा उसमें एक यूवी लाइट लगी रहती है, तो मॉस्किटो जो हैं उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं और उससे पहले एक नेट होता है, मतलब जिसमें डीसी सप्लाई High voltage होती है, जो कि एसी 220 वोल्ट पर चलता है। तो ये जो सर्किट मैं आपको बताने वाला हूँ ये भी एसी 220 वोल्ट सप्लाई पर चलेगा। 220, 230, 240, 50 तक आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया करके एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसमें मैं आपको सारी चीज़ बताने वाला हूँ, जैसे कि आपको कौन सी रेटिंग का पार्ट्स यूज़ करना है और क्यों यूज़ करना है। तो वीडियो को अंत तक देखें और स्किप ना करें। तो चलिए सबसे पहले मैं इसका एक सर्किट डायग्राम आपको बता देता हूँ। देखिए ये एसी 220 वोल्ट है, मतलब फेज़ और न्यूट्रल। इसके बाद आप देख रहे होंगे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, उसके बाद एक चौवन जीरो आठ डायोड लगा हुआ है। तो ये 225 के 450 वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है, जो कि ये देखिए इस तरह का कैपेसिटर होता है। और एक इसमें चौवन जीरो आठ ये उल्टी डायरेक्शन में लगा है, ये दोनों रिवर्स डायरेक्शन में हैं। तो यहाँ से ये दोनों कनेक्टेड हैं। इसके बाद इन दोनों के बीच में भी एक 225 के 450 वोल्ट का कैपेसिटर लगाया हुआ है। यहाँ से ये देखिए ये नेगेटिव सप्लाई आ रही है, तो ये एक नेट लगा हुआ है और यहाँ से ये पॉजिटिव। तो जब जो भी मॉस्किटो इसके बीच में आएगा तो ये जल के मर जाएगा। लेकिन इसमें आपको मैं कई सर्किट बताने वाला हूँ, कम रेटिंग से लेके ज़्यादा रेटिंग तक क्या-क्या फ़र्क पड़ता है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा सबसे कम वोल्टेज का। ये मैंने 223J का इस्तेमाल किया है, जो कि मैं मॉस्किटो रैकेट में लगाता हूँ। आपको मैं पास से दिखा देता हूँ। देखिए 223J 2000 volt. तो ऐसे ही मैंने एक इसको भी लिया हुआ है। देखिए दोनों सेम लिए हुए हैं, इस सर्किट की तरह ही मैंने इसको जोड़ा हुआ है। तो अब मैं इसको आपको एक बार चेक करके दिखाता हूँ। देखिए किसका कितना कैपेसिटेंस है इसका। ये जो मल्टीमीटर है ये कैपेसिटर चेक कर लेता है। तो आप जो भी, मैं आपको केवल आपके नॉलेज के लिए दिखा रहा हूँ कि इसका वैल्यू कितना आ रहा है। तो देखिए 22.52 नैनोफैराड, ये कम रेटिंग का है। तो मैं पहले आपको ये दिखाऊंगा कम रेटिंग से लेके ज़्यादा रेटिंग तक आप कैपेसिटर का यूज़ करेंगे तो इसके स्पार्क पर और इस पर क्या फ़र्क आने वाला है।
आप एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि जब भी आप इस सर्किट का यूज़ करें और इसमें सप्लाई दें तो कृपया इसको डिस्चार्ज कर लें, क्योंकि सप्लाई निकालने के बाद इसमें High voltage रहता है जो कि कैपेसिटर के अंदर चार्ज के रूप में होता है। तो अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अगर इलेक्ट्रिकल की नॉलेज है तभी इसका इस्तेमाल करें, नहीं तो आपको ये बहुत नुकसान कर सकता है। तो देखिए मैं इसको आप एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। ये सबसे कम रेटिंग का है, तो अभी देखिए मैं लगा रहा हूँ इसको और मैं इसका बटन ऑन करता हूँ। अब मैंने इसको ऑन कर लिया है और अब मैं इसको बंद करूँगा। अब इसका आप चार्ज देखिए। मैं वैसे आप इसको ऑन करते हुए भी चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक बंद करके दिखा रहा हूँ क्योंकि कई बार अगर आपका हाथ लग गया तो आप बहुत डेंजरस हो जाएगा। देखिए अभी देखिए, अब मैं ऑन कर दिया है। अब देख लीजिए एक बार, ये देखिए बहुत हल्का सा स्पार्क है। मैं आपको एक बार इसको माइक से आवाज़ सुना देता हूँ। एक बार आप इसकी आवाज़ सुन लीजिए। ये देखिए बहुत माइनर सी आवाज़ है। आपने देखा कि इसमें बहुत कम आवाज़ होती है। अब देखिए अभी जो मैंने इसको प्लग निकाला है इसमें भी करंट चार्ज होगा, तो कृपया इसको पहले डिस्चार्ज कर लीजिए। देखिए ऐसे ये डिस्चार्ज करना है आपको, अदरवाइज़ क्या होगा आपको बहुत तेज़ झटका लगेगा। तो अभी मैं इसको डिस्चार्ज एक बार और करता हूँ। अब मैं इसको हटा देता हूँ। अब मैं आपको इससे ज़्यादा रेटिंग का कैपेसिटर चेक करके दिखाता हूँ। देखिए ये, ये वन माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर है, इससे काफ़ी ज़्यादा है जो मैंने आपको पहले दिखाया था। अब मैं इसको भी आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ कि इसकी रेटिंग कितनी है। ये देखिए अभी मैं दिखा रहा हूँ, ये वन माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर है। देखिए पहले देखिए यहाँ पे एन एफ आ रहा था, नैनो फैरेड, यहाँ ध्यान से देखिए। अभी मैं इसको चेक करूँगा तो ये देखिए point nine seven zero microfarad, लगभग वन माइक्रोफैरेड का ये कैपेसिटर हैं दोनों। देखिए ठीक है, इसमें आप बहुत ही सावधानी बरतें, ऐसे ही पकड़ के एकदम चेक ना करें, अदरवाइज़ ये आपको हार्म कर सकता है बहुत ज़्यादा। देखिए ये मैंने ऑन करा है, अब मैं ऑफ़ करके भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए आप समझ पा रहे होंगे कितना फ़र्क पड़ गया। तो आप कैपेसिटर की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ाते चले जाएंगे वैसे वैसे इसका चार्ज बढ़ता चला जाएगा। देखिए अभी मैं दोबारा ऑन कर रहा हूँ, अभी मैं डायरेक्ट भी लगा सकता हूँ। देखिए अभी ऑन है और अभी देखिए आपको मैं आवाज़ सुनाता हूँ। ये वन माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर है। देखिए तो अभी आपने इसकी आवाज़ सुनी। अब इसकी पावर को आपको और बढ़ाना है। देखिए अभी मैं इसको डिस्चार्ज कर देता हूँ। देखिए अभी इसमें थोड़ा सा चार्ज था और इसको फिर एक बार दोबारा करिए। देखिए तो ये क्या होता है, इसमें चार्ज रह जाता है। अगर आप गलती से भी इसे टच कर लेंगे तो बहुत तेज़ झटका मारेगा आपको। तो कृपया एक एक करके इसको डिस्चार्ज कर लीजिए। अभी मैं क्या करूँगा कि अगर मेरे को इसका, अगर आपके पास वन माइक्रोफैरेड का ही कैपेसिटर है और आपको और इसका चार्ज बढ़ाना है तो क्या करना है आपको, मैं अभी बता देता हूँ। इसको आपको डबल कर लेना है, मतलब एक कैपेसिटर ये वाले को आप देख लीजिए, मैं एक थोड़ा पास से दिखाता हूँ आपको। ये वन माइक्रोफैरेड है, one zero five J four hundred volt, ये सब फोर हंड्रेड वोल्ट में है। अभी मैं आपको इसके बारे में एक चीज़ और दिखाने वाला हूँ। देखिए अब मैं इसको क्या करूँगा कि इसको डबल करने, इसको डबल करने वाला हूँ। तो आप देख लीजिए, इसको मैं डबल करके आपको दिखाता हूँ एक बार। ये मैंने इसको डबल कर लिया है वन जीरो फाइव को। अब इसका स्पार्क क्या होगा, इसका स्पार्क बढ़ जाएगा। देखिए अभी दिखाता हूँ, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए वन जीरो फाइव है और इधर भी वन जीरो फाइव है और इसके बाद ये भी वन जीरो फाइव है। तो बाकी मैंने आपको इसको चेक करके दिखाई दिया था अभी कि ये वन माइक्रोफैरेड का ही होता है। एक बार मैं आपको और दिखा देता हूँ। देखिए दोनों पैरेलल में कनेक्ट हैं तो इसकी जो कैपेसिटेंस है टोटल वो बढ़ जाता है, तो ये टू माइक्रोफैरेड हो जाएगा अप्रोक्सीमेट। देखिए one point nine five two, nine five zero, तो यहाँ दो माइक्रोफैरेड दिखा रहा है और यहाँ पर वन माइक्रोफैरेड दिखाएगा। देखिए पॉइंट नाइन वन टू, तो यहाँ पे इसने वन माइक्रोफैरेड है, यहाँ पे टू। तो अभी क्या होगा, इसका स्पार्क बहुत थोड़ा सा पावर इसकी बढ़ जाएगी। देखिए अभी मैं इसको चेक कर लेता हूँ। अभी देखिए मैं इसको ऑन करने वाला हूँ। अब देखिए अब मैं इसको डिस्चार्ज करूँगा। अभी आपने देखा इसका पावर कितना बढ़ गया। अभी मैं इसको थोड़ा पास से सुना देता हूँ। देखिए देखिए अब देखिए यहाँ आपने देखा स्पार्क कितना तेज़ हो गया इसका। अभी देखिए इसको भी मैं डिस्चार्ज कर लेता हूँ, इसको भी करना पड़ेगा और इसको भी करना पड़ेगा एक बार। इसमें होता क्या है, जब आप इस कैपेसिटर की वैल्यू बढ़ाते हैं तो क्या होता है, इसका चार्ज जो है टोटल कैपेसिटेंस बढ़ जाता है और ये ज़्यादा स्पार्क करने लगता है। अब आपको इससे भी ज़्यादा पावरफुल बनाना है तो इसके लिए क्या करना होगा। अब आप इसमें ऐसा तो है नहीं कि बार बार और ज़्यादा जोड़ते रहेंगे, तो इसके लिए मैं इससे भी ज़्यादा वैल्यू का एक और कैपेसिटर सिंगल में आपको दिखा देता हूँ। आपको दिखा रहा हूँ जो ये 2.2 माइक्रोफैरेड का है, देख लीजिए एक बार पास से। ये 225 के 450 वोल्ट का है और ये भी 225 के 450 वोल्ट है, देख लीजिए एक बार। अब इसमें क्या होगा कि अभी मैं सिंगल सिंगल ही यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि अगर आपके पास जो भी कैपेसिटर की वैल्यू है और आप उसी के अंदर अगर इसको आपको पावरफुल बनाना है तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। देखिए 2.154, वही 2.2 का है तो थोड़ा बहुत टॉलरेंस होता है इसमें। ये 2 माइक्रोफैरेड से ज़्यादा है थोड़ा सा, देखिए 2.21, ये थोड़ा सा इससे ज़्यादा है। अब इसका स्पार्क कितना होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अभी मैंने आपको 1 माइक्रोफैरेड के दो दिखाए थे, तो इसमें अगर आप 2 माइक्रोफैरेड का सिंगल भी लगा रहे हैं अप्रोक्सीमेटली स्पार्क आपका उतना ही रहेगा। दिखा देता हूँ एक बार। अभी मैं इसको ऑन करने वाला हूँ, देखिए ये मैंने ऑन कर दिया है इसको। अभी देखिए अब मैं इसको डिस्चार्ज करूँगा। आपने देखा इससे थोड़ा सा जो आपने 1 माइक्रोफैरेड के दो लगाए थे उससे थोड़ा सा ये ज़्यादा है। अब पास से सुन लीजिए, देखिए तो आपने अभी आवाज़ सुनी, तो ये जैसे ही इसकी कैपेसिटेंस वैल्यू बढ़ती है तो इसके हिसाब से ये देखिए, पहले मैं डिस्चार्ज कर लेता हूँ।
उसके बाद इसको डिस्चार्ज करें, देखिए फिर इसको भी डिस्चार्ज करें। तो इसमें क्या होता है, चार्ज रहता है। अगर हल्का सा भी आपका हाथ लग गया तो आपको ये बहुत तेज़ झटका मार सकता है। अब बात आती है कि अगर आपको बहुत इससे भी ज़्यादा पावरफुल बनाना है, फिर आप कहेंगे कि एक इसमें 2.2 जोड़ सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल जोड़ सकते हैं। तो जैसे मैंने इसमें बताया था कि आप जैसे एक एक पैरेलल में जोड़ेंगे तो वो बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आपको जैसे अभी होता क्या है, ये तो चार्ज बढ़ जाता है, लेकिन इसमें क्या हो रहा है, वोल्टेज नहीं बढ़ रहा। अभी क्या है, आप देखेंगे यहाँ पे यहाँ पे डीसी वोल्टेज चेक करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली सिक्स थर्टी के आसपास आएगा। होता क्या है, जो मॉस्किटो होते हैं उसमें कुछ रेजिस्टेंस होता है। अभी क्या कर रहे हैं हम, केवल डायरेक्ट इससे स्क्रू ड्राइवर से शॉर्ट कर रहे हैं। तो जब इनके बीच में, क्योंकि ये वाला हिस्सा देखिए यहाँ पे है ये, तो यहाँ पे मॉस्किटो आएगा, तो मॉस्किटो के अंदर उसकी बॉडी में कुछ रेजिस्टेंस होता है, तो उसको जल्दी मारने के लिए आपको इसकी वोल्टेज का मल्टीप्लाई करना होगा। मल्टीप्लायर ऐसे ही आपको दो कैपेसिटर और जोड़ने हैं, तो उससे क्या होगा कि वोल्टेज मल्टीप्लाई हो जाएगी और स्पार्क भी ज़्यादा रखना है। तो दोनों काम अगर आपको करने हैं तो उसके लिए आपको कौन से पार्ट्स यूज़ करने होंगे। ये हो गया, एसी सप्लाई देंगे यहाँ पे। तो अभी मैंने क्या करा था, केवल एक सर्किट में ये दो डायोड और ये एक जोड़ा हुआ था बस, और कुछ नहीं किया था। इसमें ऐसे ही करके आप दो तीन या चार जितना पावरफुल आपको बनाना है उतना आप बना सकते हैं। तो आप मेरे हिसाब से बस आप चार कैपेसिटर का यूज़ करें बड़े वाले, लेकिन चार कैपेसिटर आप यूज़ करेंगे तो 450 वोल्टेज या 400 वोल्ट का आपको यूज़ नहीं करना है, फिर आपको इससे ज़्यादा पावर रेटिंग का कैपेसिटर चाहिए होगा। आप पास से देख लीजिए थोड़ा सा ताकि आपको बनाने में इजी हो। ये देखिए, इसका पॉजिटिव ये नीचे की तरफ है वाइट वाला, और नेगेटिव जो ऊपर की तरफ है, तो इसका मतलब ये रिवर्स में है। केवल आप चार का यूज़ करेंगे तो बारह चौदह सौ वोल्ट के आसपास आपको पावर मिल जाएगी डीसी। इससे मॉस्किटो सडनली बैठते ही उस पर बर्न हो जाएंगे। अगर बड़े मॉस्किटो होंगे तो वो भी बड़े आराम से बर्न हो जाएंगे। ये कैपेसिटर से आपका कुछ नहीं होगा क्योंकि ये बहुत कम पावर के हैं, तो आपको ज़्यादा पावर का कैपेसिटर यूज़ करना है। आप एक चीज़ और ध्यान रखें, देखिए जैसे ये 5408 मैंने दिखाया हुआ है, इसकी जगह आप कोई और डायोड इस्तेमाल ना करें। कैपेसिटर की रेटिंग आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। सपोज़ आपको ऐसी जगह लगाना है कि जहाँ पे छोटे मोटे मॉस्किटोज़ हैं, तो वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी अगर 225 के अलावा भी आप देखिए एक 335 भी आता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ऐसे ही आप सर्किट बनाएंगे। देखिए 335, ये 225 जो लास्ट में मैंने दिखाया था उससे भी ज़्यादा पावरफुल है। ये लगभग 3.3 माइक्रोफैरेड का है। तो इससे होता क्या है, अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये और भी ज़्यादा पावरफुल होगा। अब देखिए ये 450 वोल्टेज है, तो ये आप सिंगल कैपेसिटर के साथ यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ये दिखाया हुआ है मैंने। देखिए इसके लिए तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगर आप चार कैपेसिटर का यूज़ करना चाहते हैं, चार कैपेसिटर और चार डायोड, तो आपको डायोड की रेटिंग यही रखनी है, डायोड आपको चेंज नहीं करना है, केवल कैपेसिटर की रेटिंग चेंज करनी है। देखिए ये कैपेसिटर आप देख रहे होंगे 225 के 630 वोल्ट का है, मतलब ये 630 वोल्ट। ये बिल्कुल आइडर कैपेसिटर है। देखिए इसका साइज़ देख सकते हैं आप, बहुत बड़ा कैपेसिटर है काफ़ी, तो क्योंकि इसका वोल्टेज रेटिंग ज़्यादा है। अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो चार कैपेसिटर का यूज़ कर सकते हैं, तो आपका जो mosquito trapper होगा वो बहुत ही पावरफुल हो जाएगा। अगर आपको इसमें से कोई भी पार्ट्स चाहिए, तो जैसे ये या फिर ये या ये, इसमें से कोई भी चारों में से चाहिए तो वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। देखिए अगर आपको इन चारों में से कोई भी पार्ट चाहिए, जैसे ये 335 है, आप देख रहे होंगे, ये वन ज़ीरो फाइव है, साढ़े चार सौ वोल्ट, ये फाइव फोर ज़ीरो एट है, ये देखिए, ये देखिए फाइव फोर ज़ीरो एट। तो सारे अवेलेबल हैं। तो आप जो भी पार्ट्स इसमें से लेना चाहें तो आप मेरे को कमेंट में मैसेज कर सकते हैं, या फिर आप मेरे को टेलीग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। मेरी आईडी है at the rate technical anchor. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं लाता रहूँगा। Thank you for watching.